फाइनली वन पीस का ये वाला जो एपसोड वन जिरो फोर एट यार आज मैंने न देखा एंड तुम सबको पता है मैं एपसोड के उपर कम वीडियो बनाता हूं बिकॉज मुझे एपसोड आजकल कुछ खास नहीं लगता है क्योंकि स्लो पेसिंग होती है कभी-कभी हद से ज्यादा फिलर्स भर देता है तो ये अनिमेशन और देखो कुछ इसमें फिलर्स थे लेकिन फिर भी ये एपसोड अच्छा था हाँ एक मोमेंट मुझे पसंद नह नहीं आया उस पर भी मैं बात करूंगा लेकिन ओवर आल पूरे एपसोड का मेन माल यार लाफ्ट का जो था ना यामटो एंड काईडो का राई में हाकी क्लैस भाई क्या एनिमेशन दिखाया है पूरे एपसोड का बोरियत यार उसमें खतम कर देता है मतलब तुम सोचो इ मैं जॉइ बॉइ वाला लूफी का बात नहीं कर रहा हूं मैं बात कर रहा हूं लूफी अभी जब उठके फाइट करेगा ना अब भाई देखने में तो और ज्यादा मुझे आएगा भाई तबाही मत जाएगा यार एंड मुझे क्यों लग रहा है कि एनिमेशन लेवल या कि आजाओ बेटो हम बना रहे हैं देखो ये दिखाने वाले हैं तो हो सकता तो ये अनिमेशन आने वाले टाइम पर एनिमेशन कुछ ऐसा कर दे कि एक स्टैंडर्ट सेट कर दे क्योंकि जिससा आपसे अनिमेशन दिखा दिया ना मज़े आ गया यार क्या कहें वैसे मैं मुमनोसके का थोड़ा वो चुतियापा क्योंकि ये भले ही बड़ा हो गया है लेकिन इसका दिमाग बच्चा है और तुमको पता ही है मुमनोसके को उचाई से डर लगता है यही वो रीजन है जिस कारण से वो यार उपर उढ़ने में असमर्थ है ज्यादा इसो दिंदी हो नजर नहीं आया एक्चुली मांगा के हिसाब से हुआ है कि तुम यह वाला पैनल ही देख लो मांगा में हमें दिखाया जाता है यामटो बंधी हुई है वो चिला रही है कि मैं कुछ की ओड़ेन हूं वगरा वगरा यह सब चीजे उसको भूब भी लग रहा होता है यह सब यामटो जो बंधी थी अगर हम मांगा के हिसाब से जाए लेकिन फिर भी उसने जो है अपने कॉनकरर हाकी से इन सभी को बेहोस कर दिया काईडो के सभी सोल्जर्स को जिसके बाद फिर काईडो आता है कुछ टाइम बाद एंड काईडो यह चीज देखता है प्लस देखो भ बाद बनना इस लाइक काईडो थोड़ा चैड टाइप बंदा यार अगर तुम मेरे दुस्मन बनोगे फिर तुम मरोगे भले तुम मेरे बेटे ही क्यों ना हो हाँ हाँ मुझे पता यामाटो लड़की है लेकिन वो खुद को जिस तर से यार मेल टाइप दिखाती है तो ह तुम उसको बेटा ही माल लेते है काईडो भी उसको डाटर नहीं सन मानता है अब देखो यामाटो को जो है डाल दिया जाता है गुफा के अंदर और तुम यहाँ पर तीन सामुराइस को देख सकते हो जो लोग सिर्फ एनमे को फॉलो करता है एनमे के अलावा दूसरे किसी सामुराइस कौन है यह चीज मैं बताऊंगा रुक जाओ और यह कोई मांगा स्पोईलर नहीं है साथी साथ इस वाले सामुराइस को देखने के बाद तुम्हारे दिमांग में आ रहा होगा कि यह जोरो का बाप है तो बता दू यह जोरो का बाप नहीं है बिकॉज यह हो सकता है कुछ और रिस्ता हो चाचा भतिजा का हो सकता है दादा पोते का हो सकता कुछ भी हो सकता है लेकिन बाप बेटे तो नहीं है इतना पता है अब क्या रिलेशन है वह साय दोड़ाबाद में फ्यूचर में रिवील कर दे लेकिन फिलाल के लिए तो कुछ नहीं पता बात कर लेते हैं बाकी के दामियोंस की ये वाला जो दामियों है ये दामियों ओफ की भी है ये वाला दामियों दामियों ओडोन है और जो जो जोरो का बाप जैसे दिखने वाला ये जो दामियों है इसका नाम है सिमस्त की उसी मारू जो की है दामयों ओफ रिंगों वैसे देखो पांच दामयों किये जा चुके हैं एक दामयों अभी भी ओड़ा छपा के रखे हैं अब ही तक मांगा नहीं हुआ है फूचर में आगे जाके यह चीज रिवील होगा और ओड़ा कि तने जाद incentiv चीज छपाता है वैसे देखो इसके अलावा जब यामाटो का जो हमें ना पास्ट में यह दिखाया जाता है वो जॉनरल किस तरह से पढ़ती है यह लोग उसको पढ़ना सिखाते है ट्रेनिंग देते हैं यह भी बहुत अच्छा लगा देखने में साथी साथ वो जो रॉजर का जर्नी यार द देखके मजा आ रहा था एंड फिर वो तीन दामियों यार बाहर निकलते हैं गुफा तोड़के और फिर बागी तो तुम जानती हो काईडो ने क्या किया होगा वैसे वो तीनों दामियों तीनों सामुराइ बहुत ज्यादा स्ट्रॉंग थे पर काईडो काईडो है यार व पर भी वीडियो आएगा रुक जाओ बस थोड़ा अब हम बात करते हैं फाइनल वाले मोमेंट की बिकॉज यामटो का पास्ट के बाद जो भाई यामटो का यह वाला क्लैस में जिस लेवल के अनिमेशन दिखाया जाता है तो यानिमेशन यार मजा आ गया देखने में कुछ रहा हूं कि जब लूफी काईडो का फाइड होगा तो किस लेवल का अनिमेशन करेंगे क्योंकि वनपीस के जो एनिमेटर से उन लोगों ने कह दिया है कि यह वाला वनपीस फैंस के लिए बहुत ज्यादा मज़दार होने वाले हैं एनिमेटर काफी ज्यादा महनत कर रहे हैं तो दिख रहा है यार इस तरह का अनिमेशन करेंगे तो सच में मज़दा आ जाएगा एंड हम सबको पाता है अभी टॉप टियर वाले फाइट आने वाले हैं जैसे सांजी वसेज क्वीन जोरो वसेज केंग लॉफी काईडों को फाइट आना भी बाकिया बहुत ज बढ़िया था वसे एपसोड को रेडिंग देने बोलो तो मैं इस एपसोड को भले कुछ एक्ष्टरा चीजा फिलर्स थी लेकिन वो रॉजर वाला जो दिखाया ना जॉन्रल पढ़ रही थी मतला पढ़के सुनाया जा रहा था यहां मटों को वह भी बढ़िया से दिखाय यार इस वज़े से यार अच्छा लगा मुझे देखके हां यह वाला मोमेंट मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आए क्योंकि यह वाला थोड़ा चुतियाप जैसा लगा खेर फिर भी यह एपसोड 8.5 आउट और 10 तो डिजर्ट करते हैं तुम सब अपनी राय कमेंट बॉक् कल नया वीडियो आएगा सो उसके लिए वेट करो तो यार मिलें नेक्स वीडियो में फिलाल के लिए बाई